नमस्कार दोस्तों, welcome to PK Classes. दोस्तों आज Stub axles के बारे में जानेंगे। Stub axle क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं एंड कहाँ पे इसका उपयोग किया जाता है। सब्जेक्ट ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग, जिसमें फ्रंट एक्सल्स के अंदर Stub axles भी आता है, जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो आइए दोस्तों देखते हैं Stub axle. तो Stub axles क्या है? सबसे पहले Stub axles होता क्या है? तो जो Stub axle है, Stub axle हमारा जो फ्रंट एक्सल होता है, फ्रंट एक्सल असेंबली का एक पार्ट होता है, हिस्सा होता है, जिसको हम Stub axles बोलते हैं। एंड Stub axles के ऊपर जो हमारा पहिया होता है, आगे वाली जो फ्रंट व्हील होती है, ये क्या की जाती है, माउंट की जाती है। मीन्स जैसे आपकी कार या आपकी बस, ट्रक, किसी भी व्हीकल्स में जो आपका फ्रंट एक्सल है फोर व्हीलर्स में, तो इसमें फ्रंट एक्सल में जो हमारे चके लगे हुए हैं, पहिए लगे हुए हैं, वो हमारे किस पे माउंट होते हैं, Stub axles पे माउंट होते हैं। तो means the stub axle is a part of the front axle beam on which the front wheels are mounted. Means जो Stub axle है यह हमारे फ्रंट एक्सल बीम का एक हिस्सा है, पार्ट है, जो फ्रंट व्हील्स के लिए क्या करता है, माउंट करता है या होल्ड करता है। It is attach to a front axle by king pin. ये जो हमारा Stub axle होता है, ये फ्रंट एक्सल से किंग पिन के सहायता से क्या होता है, आपस में जुड़ा रहता है। These stubs revolve around the axle king pin. अब जैसे कि हम गाड़ी को फ्रंट एक्सल स्टीयरिंग से टर्न करते हैं तो हमारे पहिए एंगुलर मूवमेंट होता है। तो मीन्स ये जो हमारा है, ये हमारे क्या करते हैं, स्टब्स रिवॉल्व करते हैं around the axle king pin, means king pin के around, which is a light drive that fit into the axle beam eye, which is located and locked by the taper cotter pin. जो हमारे टेपर कॉटर पिन के द्वारा क्या होते हैं, लॉक्ड होते हैं। अब Stub axles कितने प्रकार के होते हैं, तो इसमें Types of stub axles में इलॉट या इलियट Stub axle या Elliott stub axles, reverse Elliott stub axles, Lemoine stub axles and reverse Lemoine stub axles. Means basically ये फोर टाइप्स के Stub axles हैं जो कि हमारे फ्रंट एक्सल असेंबली में उपयोग किए जाते हैं। अब इसमें जैसे कि हम सबसे पहले देखें इलियट Stub axle, तो इलियट Stub axles क्या होता है?
अब इसमें जैसे आप डायग्राम में देख पा रहे हैं, जो इलियट Stub axles होता है ये अटैच होता है फ्रंट एक्सल से by placing it in the yoke. Means जैसे कि हमारा ये यॉक है, यॉक में हमारा क्या है, जो Stub axle है इसको हमारा लगाया जाता है और ऊपर से हम किंग पिन के थ्रू इसको क्या कर देते हैं, आपस में असेंबल करते हैं। तो जो हमारा जो फ्रंट एक्सल है, फ्रंट एक्सल का जो एंड पॉइंट है, यॉक है, end yoke with king pin and cotter to join the two together, ये आपस में इन दोनों को किंग पिन और कार्टर की सहायता से क्या होता है, जोड़ा जाता है। तो डायग्राम में आपका जो Stub axle है, इस Stub axles के ऊपर हमारी क्या होती है, बेरिंग्स, और बेरिंग के ऊपर हमारी क्या है, पहिया जो होता है, व्हील होती है फ्रंट, उसको हम क्या करते हैं, माउंट करते हैं, ठीक। और ये किंग पिन से जुड़ा होता है और आगे जाके हमारा पूरा जो फ्रंट एक्सल है इस प्रकार का एक्सल होता है। तो एक व्हील आपकी इस साइड के Stub axles पर माउंट होगी और एक व्हील आपकी इस साइड के Stub axles के ऊपर माउंट होती है। तो जो हम कार की बात करें, ट्रैक्टर्स की बात करें, या हम जितने भी हमारे फोर व्हील ड्राइव्स होती हैं, फोर जिसमें चार पहिए लगे होते हैं, फोर व्हील ड्राइव्स का मतलब है कि चारों व्हील वर्किंग हो, तो यहाँ फोर व्हील ड्राइव नहीं, फोर व्हीलर्स मीन्स जिसमें चार पहिए गाड़ी है उन सभी में, क्योंकि एक्सल तो हमारे बाइक में भी होता है, front axle, rear axle, but वहां पे Stub axles की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन जो हमारी कार वगैरह होती है उन सब में क्या होता है, Stub axles दिया जाता है। तो Stub axles में सेकंड है रिवर्स्ड इलियट Stub axle. तो जो रिवर्स इलियट Stub axle होता है, इस प्रकार के Stub axles में जो अरेंजमेंट होता है हमारे एक्सल्स का, वो रिवर्स होता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इसका इस प्रकार का यॉक है, ये आपका एक्सल है, ये एक्सल है, एक्सल का जो एंड है इसमें इस प्रकार का यॉक बना हुआ है, इसके अंदर असेंबली है और इसमें हम किंग पिन से यहाँ से कनेक्ट करते हैं। लेकिन जो आपका सेकंड रिवर्स है ये पूरा इसका उल्टा होता है। अभी इस प्रकार से, अभी इस प्रकार से हो गया। तो मीन्स ये आपका क्या है, Stub axle है, ये आपका रिवर्स इस तरफ की ओर बना हुआ है सेकंड डायग्राम में रिवर्स इलियट, और ये भी हमारा किससे जुड़ा हुआ है, किंग पिन से जुड़ा हुआ है। तो ये हमारा Stub axle जब भी हम स्टीयरिंग को टर्न करते हैं तो ये हमारा एंगुलर डिफॉर्मेशन इस साइड टर्न होगा, इस साइड टर्न होगा। मीन्स इधर ये हमारा सीधा स्ट्रेट है, अब हम यदि स्टीयरिंग को टर्न करेंगे तो ये इस साइड में जाएगा बाहर की ओर और ये अंदर की ओर टर्न होगा। तो मीन्स जो रिवर्स होता है इसमें जो अरेंजमेंट होता है वो हमारा क्या होता है, रिवर्स होता है। एंड इसके अंदर हमारा क्या होता है, एक थ्रस्ट वाशर लगा होता है नीचे की ओर, जहां पे थ्रस्ट वाशर मेंशन किया है डायग्राम में। ये जो थ्रस्ट वाशर है ये प्लेस्ड किया जाता है फ्रंट एक्सल बीम में, एंड इसका जो कांटेक्ट होता है ये किससे रहता है, Stub axle से होता है। तो ये हमारा सेकंड है रिवर्स Elliott stub axle. Third fourth आपका दोस्तों है Lemoine and reverse Lemoine stub axle. अब ये जो Lemoine and reverse Lemoine stub axles होता है, इस प्रकार के Stub axles जो है instead of yoke type hinge, इसमें क्या होती है, एक योक टाइप हिंज होती है जो एल शेप्ड की होती है। जैसे कि आप फर्स्ट वाले में लेमोइन Stub axles को देख पा रहे हैं, तो इसमें क्या है, जो हमारा फ्रंट एक्सल है उसके नीचे एक एल शेप्ड की क्या है, आगे मुंह एक्सटेंडेड पार्ट है। तो इसका जो Stub axle है ये एल शेप्ड स्पिंडल का उपयोग किया जाता है। इस प्रकार के Stub axles किंग पिन के द्वारा जुड़ा होता है, क्योंकि इसमें भी किंग पिन कनेक्ट होती है जो कि एक integrated to form the reverse, means एक इंटीग्रेटेड पार्ट होता है। तो जो लेमोइन एंड रिवर्स लेमोइन है, तो एक में आपको ऊपर दिख रहा है ये वाला Stub axle है, और एक में लेमोइन टाइप में आपको क्या दिख रहा है, नीचे दिख रहा है। तो मीन्स ये दो प्रकार के हमारे Stub axles हैं। तो ये total four types of stub axles used in front axle assembly for holding and mounting the wheels. Means जो हमारे ऑटोमोबाइल्स के पहिए होते हैं, गाड़ियों के चक्के होते हैं, व्हील्स होते हैं, ये हमारे Stub axles पे माउंट होते हैं। तो हमारे जो फ्रंट एक्सल्स होते हैं, क्योंकि हम जानते हैं हमारे पहिए जो फ्रंट वाली व्हील्स होती हैं उनको हम जो डायरेक्शंस देते हैं उसी डायरेक्शन में हमारी गाड़ी टर्न लेती है। लेकिन पीछे वाले जो होते हैं वो हमारे क्या होते हैं, एक्सल पे फिक्स होते हैं, वो हमारे टर्न जैसे आगे वाला मूव कर रहा है वैसे ही हमारा क्या होगा, गाड़ी उसी डायरेक्शंस में क्या होगी, टर्न होती है। तो फोर टाइप्स के Stub axles हैं जो कि फ्रंट एक्सल असेंबली का पार्ट होते हैं और ये हमारे व्हीकल्स में जो व्हील्स होती हैं उनको होल्ड या माउंट करके रखते हैं। ओके दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। Thank you.